Hello Friends, Welcome to Horrorland तो आगे हम एक बार फिर एक बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर जो कि काफी ज्यादा मज़दार होने वता है तो आज की हमारी इस मुवी का नाम है 12 Hour Shift जो की एक Horror Thiller मुवी है जिसे Brie Grant ने डिरेक्ट किया है और इसके IMDb rating है 5.3 out of 10 stars ये मुव 2020 में रिलीज हुई थी और ये एक बहुत बहुत बहुतरिन मुवी है जिसे आप सभी लोगों को ज़रूर देखना चाहिए तो अब आपका ज़्यादा टाम वेस्ट नहीं करते हैं और चलते हैं सिधा हमारे वीडियो की ओर कोई के शुरू होते ही हम मेंडी नाम की एक ओरत को देखते हैं जो कि सिगरेट पी रही थी और ये ओरत एक होस्पिटल में नर्स थी और मेंडी की शीफ्ट स्टार्ट ही होने वाली थी वो जैसे ही होस्पिटल पर पहुँशती है उसे होस्पिटल के रिसेप्शन पर केंट नाम का एक व्यक्ती रिसेप्शनिस्ट कारला से होस्पिटल में होस्पिटल में बेट पाने के लिए बहस कर रहा था जबकि वो तो बिल्कुल ही ठीक होता है कारला केंट को होस्पिटल में रूम नहीं देती और फिर उसे वहाँ से भगा देती है फिर कारला मेंडी को सोडा मशीन के पास जाने को कहती है लेकिन मेंडी वहाँ जाने से पेरले ड्रग लेती है क्योंकि मेंडी एक ड्रग एडिक्ट थी फिर हम रेजिना नाम की एक अजीब रड़की को देखते हैं जो कि मेंडी की कजीन थी वो मेंडी के हस्पिटल में आती है जहाँ पर मेंडी रेजिना को एक कॉलिथिन बेग में कुछ पकड़ा देती है और इस प्लास्टिक बेग के अंदर human organs थे जैसे की kidney और भी के ज़रूरी चीजे जिसके बदले में मेंडी रेजिना से पेसे लेती है फिर रेजिना एक cooling box के अंदर soda की bottle रखती है और kidney वाले plastic bag को वहीं जमीन पर भूल जाती है और अपनी कार में बेट कर वहाँ से निकल जाती है अगले सीन में हम देखते हैं कि मेंडी अपने काम पर लोड जाती है और वो patient के पास से कुछ दवाईया चुरा लेती है जिससे की वो नशा किया करती थी उस hospital में एक केदी को भी admit किया जाता है जिसने अपने आपको मारने की कोशिश की थी और उसके साथ कई सारे पुलीस वाले भी आये थे hospital में जेनेट नाम की एक senior nurse भी थी वो मेंडी को 67 साल के बुले आदमी का dialysis करने का काम देती है और मेंडी भी उस बुले आदमी की dialysis के लिए चली जाती है मेंडी उस बुडे आदमी की dialysis करी रही थी कि तब ही वो देखती है कि उस hospital में एक और गंबीर पेशेंट आया होता है जो की एक drug addict था और वो लगबग मरने ही वाला था जिसे देखकर मेंडी भी परिशान हो जाती है मेंडी होस्पिटल में अपने सारे काम निप्टाने के बाद में रेजीना से ली हुए पेशे को कारला को दे देती है और फिर वो दोनों ये डिसकस करते हैं कि अब किस patient की बारी है यानि कि अब किस patient के पास से वो औरगन्स इ पेशा करते थे जिसे रेजीना टांस्पोर्ट करती थी कारला ये illegal काम सब पेशों के लिए करती थी और मेंडी एक drug addict थी वो drug की जरूरत को फुड़ा करने के लिए ऐसा करती थी फिर जब रेजीना human organ के dealer Nicholas के पास में उस cooling bag को लेकर पोश्चती है तो उसमें से कुछ भी न चुकी थी निकुलस रेजीना से बहुत ज़्यादा गुस्ता होता है और वो रेजीना को ये धंकी देता है कि उसे आज रात को ही वो kidney चाहिए और अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो उस kidney के बदले में रेजीना की kidney निकाल लेगा फिर अगेन मेंडी कारला से बात करती है कि मेंडी के दिमाग में चल रहा था कि जैसे ही वो गार्ड कहीं पर जाएगा वो उस केदी के पास से चुपके से और निकाल लेगी लेकिन वो गार्ड कहीं पर नहीं जाने वाला था और मेंडी उस गार्ड को कोफी लाने का केकर वहां से चली जाती है और फिर उस लड़के क पास आती है जो कि डरक के ओवर्डोस से लगबग मरने वाला था मेची उस लड़के को देखी रही होती है कि तबी रेजीना मेची के पास पूछती है और उसे बताती है कि उसे किड़नी वाला बैग कहीं पर गुम हो चुका है और उसकी जिम्मेधार मेंडी है रेजिना मेंडी को ये बताती है कि अकर उसने निकोलस को वापस से किड्नी लाकर नहीं दी तो वो उसके किड्नी निकाल लेगा और उससे भी मार डालेगा जिसे सुनकर मेंडी रेजिना को ये बताती है कि वो उससे already किड़नी वाला बेग दे चुकी है लेकिन रेजिना मेंडी को ये धमकी देती है कि वो लोगों को मार कर उनके किड़नी निकालती है जिसके जवाब में मेंडी ये कहती है कि उसका काम बस लोगों के ओर्गन निकालना है ना कि किसी के जान लेना रेजिना को ये पता था कि निकोलास एक बहुत बड़ा डॉन है और अगर वो किड्नी लेकर वापस नहीं गई तो वो उसे मान डालेगा और वो इस हॉस्पिटल से किड्नी लिए बिना नहीं जाने वाली थी वो मेंडी से कहती है कि उसका भाई एंड्री वो बढ़ने ही वाला है और वो उसके किड़्ी निकाल सकते हैं जिससे मेंडी को गुस्षा आ जाता है और वो रेजिना को वहाँ से जाने को कहती है दरसल मेंडी और एंडल दोने ड्रग एडिट थे और वो एंडल को इसलिए आइडेंटिपाइ नहीं करती क्योंकि वो होस्पिटल में अपनी रेपूटेशन खराब नहीं करना चाहती थी हम यह देखते हैं कि रेजीना चुपके सब होस्पिटल में आ जाती है और नर्स की ट्रेस पेंट कर पेशेंट्स को चेक करने के लिए चली जाती है और इधर मेंडी मॉर्फिन की शीशिया चुरा कर कॉफी के अंदर मॉर्फिन को मिला देती है जिसके बद मेंडी इस मॉर्फिन मिले ही कॉफी को उस केदी के सिक्यूरिटी गार्ड को दे देती है और वो भी इसे पी लेता है मेंडी ये चाहती थी कि वो सिक्यूरिटी गार्ड मॉर्फिन के नश्य से ब्योंस हो जाए और इसका फायदा उठा कर वो स्केदिक ओर्गन्स को निकाल ले रेजिन पेशन्ट्स को चेक करते करते मिस्टर कॉलिंस के पास पूश्टी है वो मिस्टर कॉलिंस वही व्यक्ती था जीन का डायलिसिस चल रहा था रेजिनो को वहाँ पर ब्लीच की बोटल दिखाए देती है और वो मिस्टर कॉलिंस को वो ब्लीच पिला कर मार डालती है जो बाकी नर्स को इस बात की खबर लगती है तो वो पुलिस को कॉल कर देते हैं जिससे कि मेंडी और काला टेंशन में आ जाते हैं क्यूंकि अगर हॉस्पिटल ना पुलिस आई तो वहाँ पर निविस्टिकेशन होगी और उससे हो सकता है कि मेंडी और काला की कर्तुतों का खुलासा हो जाए किसी को ये नहीं पता होता कि ये मडर किसने किया है और सभी को ये लगता है कि कोई बदमाश मडर वहाँ पर हॉस्पिटल में घूम रहा है तभी मेंडी ये देखती है कि रेजिना हॉस्पिटल के स्टोर में खड़ी है और वो ये समझ जाती है कि रेजिना ने ही मिस्टर कॉलिंस को मारा है रेजिना मेंडी से मिस्टर कॉलिंस की किड्नी मांगती है लेकिन मेंडी रेजिना को बेकूफ केकर उसे बताती है कि मिस्टर कॉलिंस तो डालेसिस पर थे क्योंकि उनकी किड्नी अल्रेडी काम नहीं कर रही थी और रेजिना ने अपनी बेकूफी के चलते एक मासूम व्यक्ति को मार डाला रेजिना को इस बात का कोई अफसोस नहीं होता और वो बिना किड्नी लिये हुए इस होस्पिटल से नहीं जाने वाली थी मेंडी रेजिना को ये धमकाती है कि जल्दी ही यहाँ पर पुलिस आजाएगी और वो से ये सब बता देगी कि रेजिना ने मिस्टर कॉलिंस को मारा है रेजिना उल्टा मेंडी को ये धमकाती है वो मेंडी से ये कहती है कि वो पुलिस को ये बता देगी कि मेंडी यहाँ पर ड्रक्स लिती है और पेशेंट्स के ओर्गन्स को illegal तरीके से बेशती है मेंडी रेजिना की बाते सुनकर डर जाती है और वो उसके help करने के लिए तयार हुआती है वो रेजिना से कहती है कि उसे कुछ समय के लिए यहाँ पर होस्पिटल में रुकना होगा और तब तक को किसी पेशेंट से किड्नी अरेंज कर लेगी फिर हम देखते हैं कि मेंडी होस्पिटल के सभी पेशेंट्स को चेक करती है जिनकी कोई फैमिली नहीं थी और आखिकर उसे ICU में एक पेशेंट्स मिल ही जाता है मेंडी उस पेशेंट को दवाई का ओवरडोस देकर उसे मा डालती है और हम देखते हैं कि जल्दी ही पुलिस भी होस्पिटल में आ जाती है जो कि मेंडी और बाकी नर्स से पूश्टाश करती है मेंडी उस पूलिस वाले के सवालों को बहुत अच्ची तरह से हेंडल करती है और उससे बच जाए कुछ समय के बाद में कारला मेंडी को ये बताती है कि ICU वाला व्योव्यक्ती मर चुका है जिससे उसने इंजेक्शन दिया था और वो पेशेंट नीचे मौर्ग में है जिसका ट्रांस्प्लांट मेंडी जाकर कर सकती है जिसके बाद मेंडी मौर्ग में जाकर वहां का दर्वाजा लगा लेती है और स्टेचर पर पड़े उस पेशेंट को पलटने की कोशिश करती है जो की बहुती ज़्यादा भारी था वो उसे हिला भी नहीं पा रही थी वो उसे पलटने के चक्कर में वो पेशेंट नीचे जमीन पर गिर जाता है अकेली होने के कारण मेंडी जमीन पर ही उस मरे हुए पेशेंट की किड्नी को निकाल कर एक प्लास्टिक बेग में डाल लेती है और तब ही वहाँ पर अचानक वो पुलीस ओफिसर पहुच जाता है जिसे कुछ भी समझ नहीं आता उसे बस ये लगता है कि ये एक नॉर्मल पेशेंट है जो की मर चुका है वो पुलीस ओफिसर उस डेट बोडी को उठाने में मेंडी की मदद करता है और किड्नी वाले बेग को भी उठा कर देखता है लेकिन वो पुलीस ओफिसर ये समझ नहीं पाता कि मेंडी वहाँ पर उस आदमी की किड्नी निकाल रही थी और वो ओफिसर वहाँ से चला जाता है जिसके बाद मेंडी भी अपने खून से सने हुए कपड़े को बदल लेती है यहाँ पर रेजिना के पीछे निकोलस का आदमी माइक पड़ जाता है जो कि रेजिना को किड़नी के बदले लेने आया था रेजिना होस्पिटल के बाहर एक पासी से गुजर रहे लड़के को देख लेती है और उसे फसा कर उसके साथ इंटिमेट होती है जिसके बाद वो उसे चाकू से मार डालती है और उसके पेट में एक बड़ा सा छेद करकर उसके ओर्गन्स को निकाल लेती है हम देखते हैं कि मेंडी मौर्गे से निकाली हुई किड्नी को फिर से कूलिंग बॉक्स में सोडा मशिन के पास में रख देती है और रेजिना का इंतजार करती है और तभी मेंडी को ये पता चलता है कि होस्पिटल के बाहर किसी का मडर हुआ है जिसे देखकर मेंडी ये समझ जाती है कि रेजिना ने ही ये काम किया है मेंडी कारला से मदद मांगती है और रेजिना के बारे में बताती है तबी पीछे से केंट आता है जिसके हाथ में एक अजीब सा बेक था कारला और मेंडी दोनों केंट को इगनोर कर देते हैं और उसे फिर से होस्पिटल से भगा लेते हैं वो ये देखते हैं कि रेजिना के पास में किड़नी को केरी करने के लिए कोई भी बैग नहीं था इसलिए रेजिना ने उस किड़नी को अपने अंडर गार्मेंट में केरी किया हुआ था कारला और मेंडी रेजिना को ये बताते हैं कि उसने जो उस लड़के को मार क किडनी समझ कर निकाला है दरसल में वो किडनी नहीं बलकि उस लड़के का ब्लेडर है क्यूंकि उसने उसे पेट की तरफ से निकाला है तब ही वहां होस्पिटल में लोगडाउन कर दिया जाता है ताकि पुलीस मंडरल को पकड़ सके फिर मेंडी रेजिना से कहती है कि उसने वापस से उसी सोडा मशीन के पास कुलिंग बेंग में नए किडनी रखी है जिससे वह चूप चाप जाकर यहां से उठाए और चली जाए हम यह देखते हैं कि पुलीस पुरे होस्पिटल को लॉक कर चुकी थी और रेजिना वहां से भागने की कोशिश करती है लेकिन नर् वाक्स में कुछ नहीं होता और वहां पर निकोलस का आदमी उसे पकड़ लेता है होस्पिटल के अंदर वो केदी उसके गार्ड को मार कर वहां से भाग जाता है और पुलीस को भी घायल कर देता है अब रेजिना और माइक जो कि निकोलस का ही आदमी था वो मेंडी के भाई मेंडी को दमगा कर एंडरू को वहां से ले जा रहा हैं क्योंकि आद dol 15 की किड़नी को लेकर वो निकोलस के पास जाए तब ही वहां पर पुलीस वाला आ जाता है जिसे मैईग गुली से शूट कर देता है और वो मेंडी को एंडू का ट्रांस्प्लांट करने के लिए मजबूर करते हैं लेकिन मेंडी माइक की आखों में इंग्जेक्शन गुसा कर वहां से भाग जाती है और जब वो वहां से भाग रही होती है तो वो सामने उस केदी को खड़ा हुआ देखती है जो कि जैनेट का गला चाकू से काड़ देता है और मेंडी उसे फरस्टेट करती है जिसके बाद मेंडी और रेजिना माइक से बचकर सोडा मशीन के पीछे चुपते हैं और उस मशीन को माइक के आने पर उसी पर गिरा देते हैं जिससे की उसकी भी मौत हो जाती और फिर हम देखते हैं कि जल्दी ही सूबे हो जाती है मैंडी रेजीना को बिना किड्नी कहीं होस्पिटल से बाहर घर जाने के लिए केती है और उसके भाई एंड्री को बचा लेती है अब होस्पिटल में लगभग सभी लोग मर चुके थे जिने मैंडी और रेजीना के बार केंट को प्लीस पकड़ लेती है जिसे देखेकर मेंडी चूप चाप हॉस्पिटल से निकल जाती है और अपनी कार में जाकर सो जाती है। फिर जब मेंडी की नीद खुलती है तो वो वापस ड्यूटी करने अपने हॉस्पिटल में पहुच जाती है और ओर्गन माफिया निक टरीके से मरे हुए लोगों के उन पार्टस को ब्लैक मार्केट में बेचा करते थे जिनकी मार्केट में बहुच ज्यादा कीमत आगー पेशेंट ऐसे पेशेंट होते थे जिन की कोई ओनिक हो गरती एक और निप कोरें को लेने के लिए लेकिन रेजिना होस्पिटल में दूसरे किड्नी को भी घुमा देती है और अपनी बेवकूफी के कारण दो लोगों को मार डालती है लेकिन फिर भी उसे किड्नी नहीं मिलती और आखिर में रेजिना मेंडी के भाई जो कि उसका भी करजिन होता है उसके औरगन को निकालने पोच्टी है लेकिन मेंडी रेजिना को ऐसा नहीं करने देती रेजिना मेंडी की रिष्टों में करजिन लगती थी और इसलिए वो उसे पुलिस के हवैल नहीं करती और होस्पिटर से भगा देती है तो दोस्तो आज़िके वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें आप मुझे कमेन्ट में ये भी बता सकते हैं कि अगला वीडियो किस मुवी के उपर होना चाहिए और अगर आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हूँ तो सबस्केले चैनल को सबस्क्राइब करें क्योंकि और भी कई सारे वीडियो जल्दी ही आने वाले हैं और तब तक के लिए गुड़ बाई